Namskar dosto, main mandeep sharma आपका टेक में स्वागत करता हूं। दोस्तों, यदि आप अपने telegram group में से किसी Telegram bot को रिमूव कर देते हैं और आप फिर से अपने telegram group में उसी bot को ऐड करना चाहते हैं और जब आप उसे ऐड करने जाते हैं तो दोस्तों इस तरह से आपके सामने एक नोटिफिकेशन आ जाती है कि आप इस bot को ऐड नहीं कर सकते हैं क्योंकि आपने इस bot को ब्लॉक्ड कर दिया है। तो दोस्तों, यदि आपके साथ भी यह प्रॉब्लम हो रही है तो बने रहिए मेरे साथ इस video के अंत तक। आज मैं इस video में आपको इसी प्रॉब्लम के बारे में बताने वाला हूं कि आप किस तरह से इसे ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसके बारे में अधिक जानने के लिए आपको चलना होगा मेरे मोबाइल की स्क्रीन पर। दोस्तों, मोबाइल की स्क्रीन पर जाने से पहले मैं आपसे एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा, यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को नीचे लाल वाले सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर दें, ताकि जब भी इस चैनल पर मेरी कोई नई वीडियो अपलोड हो तो उस वीडियो की नोटिफिकेशन पहुँचे सबसे पहले आपके पास। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा देर ना करते हुए चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। तो दोस्तों, यदि आपने अपने telegram group में से किसी bot को रिमूव कर दिया है और आप फिर से उसी bot को अपने telegram में ऐड करना चाहते हैं, लेकिन दोस्तों जब आप उसे ऐड करते हैं तो आपके सामने एक नोटिफिकेशन आ जाती है। मैं आपको पहले वो दिखा देता हूं कि किस तरह से आपके सामने वह नोटिफिकेशन आ जाती है जब आप रिमूव किए गए किसी bot को अपने telegram group में फिर से ऐड करने की कोशिश करते हैं। तो तो ये देखिए दोस्तों, जैसे मैं इसे ऐड करता हूं तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर एक नोटिफिकेशन आ गई है, sorry you can not add this user और bot to groups because you have blocked them, please unblock to proceed. तो दोस्तों, यदि आपके telegram group में भी इसी तरह से किसी bot को ऐड करने पर नोटिफिकेशन आ रही है तो दोस्तों आपको क्या करना है मैं आपको बता देता हूं। तो दोस्तों, इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आपको बैक आना है। बैक आने के बाद दोस्तों आपको क्लिक करना है थ्री लाइन पर। दोस्तों थ्री लाइन पर क्लिक करने के बाद आपको नीचे सेटिंग्स का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। दोस्तों सेटिंग्स के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा नीचे आकर यहाँ पर प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो दोस्तों जैसे ही आप प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो इस तरह का पेज खुलेगा जिसमें आपको दोस्तों सबसे ऊपर एक ऑप्शन मिलेगा ब्लॉक्ड user का। तो दोस्तों आपको इस पर क्लिक कर देना है। दोस्तों इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर वे सभी bot या फिर वे सभी मेंबर आ जाएंगे जिनको आपने ब्लॉक किया हुआ है। तो दोस्तों आपको क्या करना है, ये देखिए दोस्तों, जैसे मैं यहाँ पर ग्रुप बूस्टर को अपने telegram group में ऐड कर रहा था तो वहाँ पर एक नोटिफिकेशन आ रही थी कि आपने इसे ब्लॉक किया हुआ है, पहले इसे अनब्लॉक कीजिए, उसके बाद ही आप इस ग्रुप में इस bot को ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों इसे अनब्लॉक करने के लिए आपको क्या करना है, आपको दोस्तों सिंपल ही यहाँ पर इस ग्रुप के सामने थ्री डॉट दिखाई देंगे, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर अनब्लॉक के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है।
दोस्तों जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यह अनब्लॉक हो जाएगा। अब देखते हैं दोस्तों कि यह हमारे Telegram group में ऐड होता है या फिर नहीं होता है। तो यहाँ पर मैं ऐड करता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, जैसे ही यहाँ पर मैंने इसे ऐड किया तो देखिए दोस्तों यहाँ पर ये ऐड हो चुका है। अब यहाँ पर कोई नोटिफिकेशन नहीं आ रही है। तो दोस्तों यदि आपके सामने भी इसी तरह की प्रॉब्लम आ रही है तो आप इस तरह से इसे solve कर सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपको यह वीडियो कैसी लगी। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।